कि इस फूरत प्लॉस ये रिस्ता क्या लाता है में काफी दिनों से दर्शकूं को इस बाथ का इंतजार था कि आखिरकार कब कार्तिक और नैरा का मिलन होगा लेकिन अब कार्तिक के सामने नैरा के जिन्दा होने का रास सामने आ गया है उसके बाद भी कार्तिक ने नैरा से रिष्टा तोड़ने का फैस्टला कर लिया जिससे दर्शक काफी हैरान है वहीं बीते एपिसोड में आपने देखा ही कि कार्तिक जब नैरा की मम्मी को बचाने के ले जाता है तो वो उसकी मम्मी का चहरा देखकर शौक डू जाता है क्योंकि कार्तिक नैरा से कई सवाल पूछता है जिसका जबाब नैरा नहीं देपाती वहीं आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि नैरा का जूट सामने आने के बात कार्तिक वेदिका से शादी करने के लिए खुद को मना लेगा वो मन ही मन सोचेगा कि जिस नैरा की याद में उसने इतने साल बिता दिये उस नैरा ने कभी उसके तरफ पीछे मुरसर नहीं देखा उसने कभी गोयंका हाउस की तरफ नहीं देखा यही सब सोचकर कार्तिक ने वेदिका से शादी करने का पैसला ले लिया है और इस तरह कार्तिक और वेदिका की नई कहानी अब शुरू होगी वेब 23 नीज के लिए राहूल की रिपोर्ट